तो आज के हमारी जन्नी होने वाली एंदाबास से वीरुपमिर के बीच अगर आपके पास चाय हो और ऐसा माहल हो और उसाथ में आप हाइवे पर खड़े रहे के चाय पी हो तो बात ही कुछ और है तो आप सबका स्वागत है जलाराम टेंपल वीरुपूर में तो आज के हमारी जन्नी बहुत ही स्पेशल होने वाली क्योंकि आप लोग थम्मेल और टाइटल देखे पता ही चल गया हो गया जा रहे हैं ऐसे मंदिर पे जहां पर डोनलसन लिया नहीं जाता जियां हम जा रहे हैं राजकों से आगे वीर Side Z of भीर तो अगर आप बैं क्र रहे हैं मदावाश के विच में बस जन्नी तो आप estuvी दे तक देखना चाहिए अगर आप अभी तक दो एपिसोड नहीं देखे तो नीचे में डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा तो आपको देख सकते हैं एपिसोड वन और एपिसोड टू तो मैं सारा कुछ आपको मैं दिखाऊंगा अभी टाइम लेट होगा फिर भी मैं हमारी बस यहां से निकलती है कुछ साथ बच के 20 मिनीट को तो मैंने चूश की एमदाबास से एक को लवाडी की बस ही आप पीछे मेरे देख सकते में दिखाऊंगा सारा कुछ अभी यहां पर मैं आपको बस निकलता हूँ यहां से हम डिपाचर करते फिर रेस्टोप होगा सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगा कहा कहा होल्ट होता है और कितने घंटे में पहुंचेगे कितने आपको फेर पे करना पड़ेगा विरपूर जाना है वन डे ट्रीप कैसा होगा कुछ आएगा सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगा तो करते ही स्वीडियो को स्टार्ट हमार तो हमारी बस निकल चुकि यहम्दाबाद गीता मंदिर बस पोड से इसाथ बच के 20 मिट को मेरी जर्णी है वह साथ बच के 20 मिट को स्टार्ट होदी और मैं गीता मंदिर के कितने बज़े पहुचा आपको बदाए कुछ साथ बच के 10 मिट को मेरे पास 10 मिट है इंट्रो सूट करने के सब कुछ इसकी वजह से मैं आपको अभी बस नहीं दिखा पाया पूरी तरह का से म राज़पूर्ट और गॉंडल और लाश्ट में हमारा वीरपूर्ट यह बस जाएगी अपको लवाडी तो यह बस कवर अफ करते हैं कुछ गॉंडल से भी आगे वीरपूर्ट से भी आगे आपका जेथपूर् फिर हो गया कुछ आपका जुनागड और देन सासरंगीर भी अगर आपको सासरंगीर जाना है मतलब बॉल सकते बस सफारी भी करनी तो इस बस को रिफेर कर सकते इस बस में आप जा सकते और बात करूए अपको कुछ रूट इस बस का और टाइमिंग की बात करूए सुबह साथ बच के भी समय को अंदवार गीता मंतिर से निकलती है आराउंड आपको वीर्पूर्ट समझेज़ें कुछ दो से दिन बजे के आराउंड पहुंचा देगी ट्राफिक नहीं रहा तो और मैंने पेगे राउंड 166 रुपीज आपको स्क्रेंट पर जीव पुरा होगा कौन सा रूट है और आपको अगर वीर्पूर जाना आए तो कौन सी बस आपको ज्यादा अच्छी जाएगी आपके लिए तो मैं सारा कुछ आपको इस वी दिखाऊंगा तो अभी तक आप इस वी लाइक नियागा तो लाइक कीजिए और जैने पेल नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिए तो करते हैं जर्णी कंट्यूर टूट्स वीर्पूर के लिए और मेरे साथ बूले तो सही जाएग जला रहा कि वाइब का। पना तो सही जाएबमा बादस मेंदे बचना तो सब्सकराइबर के वाइकि नहीं बजसों लाइक कीजिए और में रिख besser मकराईब कीजिए झाल नचे जो दो बाहदे जो हुआूब। झाल झाल यू और मचलब कर दो खैंट ख corridor जouflच है खाल गुष कर दो भाग बहुडरी दो तो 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 हमने हमारी जर्नी स्टार्ट कि थी एमदाबाद कीता मंदिर बस्टेंड से करीब साथ बच के 20 मिनिट को और अभी हम आप पहुंचे कुछ हमारा ओफिसली फर्स्ट होल्ट है लोकल अप समझ लिए कुछ बघुद्र हो जाएगा बघुद्रा बस्टन यहां से दो किलमेटर के आगे और होल्ट है यहां पर मैंने इस वीडियो में आपको बस नहीं दिखा यह रूट नहीं दिखाया मैं सब कुछ आपको दिखाता हू बारी किसे लिगिन अभी हमारा होल्ट है 10-15 मीट यहां बस खड़ी रहती है ओटल राच कमल आपको स्क्रीन पे दीख रहा होगा मैं अंदर बैठा हूँ हमारे साथ जूड गए हमारे बस के ड्राइवर और कंडेक्टर साब आपका नाम क्या है मैस भाई पतेल और आपका बरस मकवाना और गरत बाइ मकवाना और आपको कितने साल हो गए जिसे ड्राइविंग करते हो और आपको पंडेक्टर साथ चार साल दो उसमें यह वाली जो हमारे अभी जो बस जने कर रहे उसमें यह बस का नाम क्या है माँशा रूट आपको लवाडी वो कौना टाउन है तो यहां पर महारास में कुछ रतना गिरी जो उसमें आम फहमस है तो हमारे गुजरात में तलाला के आम फहमस है बस वही उसके आगे 20 किलोमेटर के आगे अब को वाडी की वही अमने उस वाली बसको चूज किया है और पहले यही रूट पे थे आप के दूसरे रूट पे आपको डिफरेंट डिफरेंट रूट देते हैं या फिर ओके और यह जो होल्ट अभी आपने दिया यह कहां पर बगुद्रा बगुद्रा और होल्ट के साइच्छा है न मतलब सबकुछ बढ़िया यहां पर आपको मैं बार से एक बार दिखा देता हो होटल कैसी है फिर ए यहां पर अभी तो GSRTC हमारे ड्राइवर और कंडेक्टर से अपने हमको चाय ओफर किये तो मैं चाय पीता हूँ अभी चाय आ रही है चाय बन रही है और चाय पीता हूँ जैन आपको मैं बता रहा हूँ सब कुछ तो तब तक के लिए आप अभी तक आभी इस वोडियों को तो लाइक कीजिए और अभी चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपके पास चाय हो और ऐसा माहल हो और साथ में आप हाइवे पर खड़े रहे के चाय पीओ तो बात ही कुछ और है और बात करो हमारे बस की तो आप पिछे देख से यह रही बस और अगे मतलब लोकल एरिया आपका हो जाएगा बगोत्रा रूट वोड आपको एकमार में दीखा देता हूँ पहले में यह चाय खतम करता हूँ वाइशाब चाय लास अवाग अमेजिंग एसा अब अगर काथिया वड में आरो उनकी चाय नहीं भी तो क्या काथिया वड में आये तो चाय तो जरू ट्राइओट करना आपको एक बार रूट बोर्ट दिखा देता तो हमने कौन सी बस सिलेक किये वीरपूर जाने के लिए आपको एजीली आइडिया आजाए कि आपको इस बस में पुल कर सकते अगर आप इस बस में जरनी कर रहे हैं तो आपको कैसा कमफरेटिबल मिलेगा और कितने गांटे आपको लगेगी कासी जरनी होगी सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चल जा जाएगा तो मैं आप आपको दीखा दे तो एक बार आपको दीख रहा होगा एमदाबाद से अक्कोलवाडी अक्कोलवाडी आया है गीर का कुछ चोटा सा टाउन है तो अपने नाम सुना होगा सासानगीर का बस वहाई से कुछ 40 या 50 किलो मेडर के या फिर संथिंग 30 किलो मेडर के अराउंड है और हमारी बस एमदाबाद से चोटिला, लिमडी, प्राचकोड, गॉंडल और वीरपूर हमारा डेस्टिनेशन हो गया और जुनागड हो गया आपका घेरिना और देन हो गया आपका तलाला जो आपको मैंने बताया हमारे तलाला गुजरात में आम के लिए जाना जाता है सो आप देख सेता है यह वाली कुछ बस है आपके इसके लूग पर मत जाए मतलब कलर पर इसको थोड़ा अभी न्यूवली रूट स्टार्ट किया इसकी वज़े से यह वाली बस अभी टेंपरररी दी है और आगे इस बस को अपग्रीड किया जाएगा तो आप इस बस में बोड कर सकते हैं वीरपूर के लिए कि आप जुनागड के या लिए फिर साशन गिर के लिए भी जर्नी कर रहे है तो आप इस बस में सुबह निकले और साम मलब सदूपेर तक आप महां तक अपनी डेशनी से तक पहुच जाएगे सो कंटीनु करेंगे यहां से हमारी जर्न को वीरपूर के लिए को कि महां थे जर्यान के लिएएक लिए Сथजए के लिए सबत्सीनु करने ओ सुबह देखं झाल या जलिए साम जल लीर से करेंगे हम है sniper मैं जर्दादरर जिएत करेंदा बही हाँ झाल, ऑिक झाल, झाल, तो झाल, तुमत झाल, चाल कर अफ्she by telch से कि इत time कि पुभे हो कि भुभे हो कि ब भोर्सिंग पते दय cockroach कि अव्意 है ख़ोने कि अव्या सो कि वजल बिजे है भी कि अवै मिद्ण सकताली कि अव्याम works भी कि अवाबार numa प्राइब के रीजिए के सबस्टें उति हाया उना झाला प्राइब किरोंगे करता है झाल आप देख सकते हम पहुंचे अभी फिलाल चोटिला हाइवे पे यहां पे आपका चोटिला मंदिर हो गया और बात करूँ चोटिला का व्लोग अल्ड़ी हमारे चैनल पे अपलोड़ेड है एमदा वद्से चोटिला का व्लोग एपिसोड नंबर टू पे हमें रखा है उस व् आपको लिंक मिल जाएगी या फिर साउरस यात्रा पे आपको मिल जाएगा और बात करूँ अमदाबाद से जो एमदाबाद राचपोट शिक्स लैन आइवे जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है एंटी पसें का वर्क हो चुका है 20 अभी अंडर वर्क है तो बजेट के बात करूँ तो अराउंड 200 क्रोड रुपेश में उसका पजेक्ट अपरो किया जाएला लेकिन अभी 80 पसेंड काम हुआ है और 20 पसेंड के अराउंड अभी काम पाकी है तो मेरे क्याल से में भी बन एर अभी लग जाएगा और आप क्या बोलना चाहेंगे मतलब आपका क्या सज वजा सुप है प्लत कर दोड़ है लाएगी लाएग citrusज के क्या साथपका không הएगी करो कि ए। म हम रुप है तो में भी घंड इह करो कन हे दू है गल्लत कि दोग को होेरा ह। कि कर На coming किसम भी करने करे कि कार, Shark प्रकाईम यप जग माद सुटाई किसम भंप झाल झाल अजय है। सो टाइम हो रहा है 12 बचके 30 मिनिट और अभी हम पहुंचे राज़कोर्ट बसकोट आप मेरे पीछे देख सकते हैं मैं आपको मैं आपको बाहर से दिखा है यह सिक्यूरिटी गार्ड मुझे कपस बोल रहा है कि आप बाहर जाके वीडियो सुट कहिए यह सब्सक्राइब कि रूम मिल जाएंगे अच्छे वाले टॉलेट मिल जाएंगे सभी यहां पर फाइस लेकिन एक ही ड्रॉप बैक है यहां पर कुछ आने जाने की जो बस जो चोटी है मतलब हमारे गीता मंदिर बस्टेंड आप देख सते हैं यहां पर बस्टेंड चोटा है मतलब वैसे फैसे अब चुछ आपको होगा राजपोर्ट बस्ट अमारी बस्ट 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 वाहां पर सामने खड़िये सो यहां से अभी अपरोक्स 40 से 45 किलोमेटर से यहां से अमारा वीरपूर हो जाएगा अभी करेंगे अभी कंटिनी यहां से अभी जर्णी पिरपूर के लिए टुछ सब्समें, कई झातके हैं भी अज़ेगा हैं, कपड़ोर मोड़ी एंड़ मोडर होगा है, करे अबाएएब एंड़का हैं, कि अबएएब किऊ हूबगद ISन तूबड़ी का रुछ उपनाभद इंड़ी मोड़ी मोड़ करें शो इंड़ हैं मोड़ होगईएब झाल गुट हम भाफ उयाँ झाल फिर शिर भाफले को डिर ढूए हुआ हुआ पहुआ है क proceso के भिलाठे हैं लुडो Foreign मंगा मुणा मुड़ी का भिलाए अरet लिएको जिए प्रॉड़से अरे की जदाजर जदे लुड़ा हा Рos आ गाल कि जीज और बाल एवाँ और art एवाँ नन्षब लाद खाल खञी हैं दोटांगा हैं पाला आया हैं वह जाय हैं जुटार आब हैं पाला तरो इंड हैं पाला नहीं एिदे कि अड़ का अड़ साय बिदगां तर सफद्टा सेफें देको ओया हैं अपट अब हो आप है अब हो आप सो आप सब का सवागत है जला राम टेंपल विरपूर में जी हां अभी हम पहुंच गया है वीरपूर बस टेंड पर आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है वीरपूर बस टेंड टाइम हो रहा है कुछ दो बच के 10 मिनिट सो हम निकले थे सुब्य साथ बच के 20 मिनिट को और जल्दी जल्दी में निकले थे फिर भी अराउंड दो बजे दो बच के 15 मिनिट को यहां पर पहुंच गये है तो आपका यह हो गया विर्षट्ययं तो चलिए अभी बाहर चलता हूं मैं आपको दीखाता हूं कैसे आप विरपूर जो मंदीर वहां पर आप जा सकते हैं तो चलिए पहले मैं आपको सब कुछ दीक्वाता हूं कितना कोस्टिंग आपको लगेगा एंधबाद से में आप आए है वही बस आपको एजिली आपको दो दो घंटे में विरपूर से एमदाबाद के लिए भी मिल जाएगी सब्सक्राप के साथ इस में आपको आफोड़ीबल प्राइस के साथ मदाब के साथ यहां पर विरपूर पहुंच सकते हैं और बात करो यहां से आप अभी सब्सक्राइबाद के वन दे एक वर टू बनाइए वीरपूर जेन्ड यहां से आपको हो जाएगा जुनागर फिर शा बंद है जून जूलाय और अक्टोबर में बंद रहता है तो वह व्लोग आपको सवरास यात्रा में नहीं देखने को मिलेगा अभी तो बात करूं फिलाल अभीरपूर जलाराम टेंपल की तो यहां से अराउंड कुछ 200-300 या समझ लेज अराउंड 500 में मिटर है यहां से अपका मंदीद तो देखते हैं यहां से इजली में रिक्सा करम के जाऊंगा यहां से और बात करूं आपको बाहर के दिखाऊँ का मार्किट दिखाऊँ अपे देखते हैं कुछ दूपेर हो रहा है तो आपके लिए लंच भी आपशे प्रसाद भी होगा तो मैं आपको जरूर इस उड़े में दिखाऊंगा वरना एंड वहां पर में आपको मार्केट दिखा के दे दूँगा तो अर लास्में आपको सब कुछ बताऊंगा कि इतने टोटल आपको कितना फैर होगा एम्दाबस से या फिर कहीं से भी आप यहां देन वापिस आपके होम जाते हैं तो कितना आपको टोटल पे करना पड़ेगा और अवल रेटिंग की बात करूँ बस जरनी की तो मुझे 10 आउट ओफ 10 देना चाहता हूँ क्योंकि यह वाला जो बस से नया रूट है अभी देखते हैं कौन सी डिलक्स बस अभी देते या स्लीपर बस इसी रूट पे नई देने वाले तो देखते हैं फिर देन सासनगीर में वही बस में आपको कवर अप करके दिखाऊंगा एक कोलवाडी की तो यहां से अभी देखते हैं कैसे जा सकते हैं जलाराम टेंपल में आपको दिखाता हूँ बार से दिखा सकता हूँ अ आपका नाम क्या है यहां के विर्पूर के विर्पूर के अभी बस टेंपर खड़े हैं मतलब विर्पूर बस टेंट यहां से आपको जलाराम टेंपल जाना तो कितना रूपय आप मतलब चार्ज करेंगे 30 रूपय पर पर संब और समझ लिए कुछ ग्रूप है फाइल हो ग और चाकपाज आदमी होगा तो दस दस अब जारती दस बजे बोजन चलू होता है दस ते दो बजे तक और मैंने यहां पर सुने है कुछ यहां पर कुछ दान या फिर डोनेशन नहीं लेते हैं कितने सालों से नहीं लेते और 2000 की साल से ना 2000 से महिला समझे के अराउंड 23 यह वोगे डोनेशन नहीं नहीं देखे ऐसे मंदीर चलता है अपने भावी बगतर से होके और चलते हम मंदीर की वार अभी मंदीर तो फुला होगा कि बंद है लेकीन अंदर के मेरा अलाउट नहीं है क्यमेरा अलाउट मैं सुबए गाई बताया साम का कقै मलबसा साम का चल होता है नौ चलने में waar्या शहो से नौ दौन तो दाधा से मैंने बात कि तो वह बता रहे कुछ अराउंड बस्ट आप से आपका मंदिर हो जाएगा मेरा कोई नाम लेगा चैनल का तो आपको जरूर यह डिस्काउंट देगे मेरे ख्याल से देगे ना मेरा कोई नाम लेगा चैनल का आप यह वीडियो का तो आप दिस्काउंट देगे ना उनको और अभी तो देखते हैं फिलाल वहाँ जाके मैं आपको क्या दिखा सकता हूँ और क्या बता सकता हूँ बात करो अभी के तोड़ी गर्मी ज्यादा है यहाँ पे फिर भी मैं आपको पोसिस कर रहा हूँ सब बेसबरी से आपके लिए सप्राइज सप्राइज जननीज है और तो डिफरेंट टाइफ के साथ डिफरेंट टाइपस के रूट्स आप सिलेक्ट कर रहे है यह देखते है इस जो वीरपूर वाला जो रूट था उसमें मुझे रेड कलर की जो डिलक्स बीस 6 मॉडल थे उसम तो अभी तक आभी सेड़ो को लाइक निया के तो लाइक कीजिए और चैनल पे नए तो सब्स्राइब कीजिए तो चलिए जलाराम बाबा के मंदिज है और वहां पे आपको दर्सन करोता हूँ बात से और मार्केट दिखा लेता हूँ मुझे थी थे नि वेक्रात कुछ पांच मेर के बार रिक्रा के बार यहां पर पहूंच गए अ cherry market पूरा आपका पीछे हो जाएगा जलाराम typical वहां पे अलाउड निए यह केमेरा यह कुछ आपका मार्केट हो जाएगा बात करो हमारे प्राइजिंग के टिकेट के तो वन डबल सिक्स रुपीज मैंने पे किया था और यही से भी आराउंड पे करके वही से एमदाबाद जा सकते वीरपूर से और आपका टोटली कोश्ट आराउंड समझेजे कु अब कुछ खरी सकते और भोजन प्रसाद की बात करो तो अभी टाइम बंद है मतलब राउंड समझेजे कुछ 11 से दो बजे के तक ही चालू रहता तो अनफोर्टनेटली अब इस बार भी मुझे आपको दिखा नहीं पाऊंगा भोजन प्रसाद और सामके 6 बजे तक आपन ह हो जाएगा वापिस हमारा बोजन प्रसाद तो यह कुछ आपका हुए मार्किट मैं आपको दिखा देता हूं मार्किट का सिनेमेटिक स्टोर्स आपको दिखा देता हूं मंदिर के सिनेमेटिक स्टोर्स बाहर से आपको दिखा देता हूं तो यह रहा कुछ आपका ज़वार यहां से आप अंदर जालाराम टेमपल मतलब जाला मंदीर वहां पर लाको दर्सन कर सकते अंदर कैमेरा लाउट नहीं और यह आपका मंदिर का थोड़ा व्यू भी आपको मैं दिखा दिया भोजन प्रसाद के भी मैंने आपको इंफोमेशन मैंने आपको दे दी और बस इतना ही था वीडियो में तो मिलता हूँ आपको सवरा स्यात्रा के एपिसोर नंबर फॉर में तब तक के लिए अपने और अपनी परिवार का जैनले हैं